इस्टेडी 24 उदेपुर में आप से भी का स्वागत है इस वीडियो में हम इक्नोमिक्स के 20 मल्टिपल चोईस को सोल करने वाले हैं सबसे पहला कोशन लेते हैं आज का हम प्रधान मंत्री फसल बीमा योजना कब प्रारम की गई थी? 2016 में जनवरी 2016 करेक्ट आंसर आपका ओप्शन C अगला प्रशन देखिए भारत में किसान क्रेडिट कार्ड के सी सी किस समीति की अनुशनसा से प्रारम किये गई? किसान क्रेडिट कार्ड भारत में कब प्रारम किये गए 1998 में और किस समित्य की अनुशनसा पे प्रारम किये गए थे ये आर वी गुपता कमिटी की अनुशनसा पर करेक्ट आंसर आपका ओप्शन ए नेक्स देखते हैं अगला देखिए वरतमान में थोक कीमत सुचकांग होलसेल प्राइज इंडेक्स की गणना का आधार वर्ष क्या है ठोक कीमत सुचकांग जो है प्रती साब्ताइक की साब से इसकी गणना की जाती है और वरतमान समय में इसका जो आधार वर्ष लिया जाते है वो कौन सा है 2011-12 करेक्ट आंसर आपका ओप्शन बी नेक्स देखिए आई-एस वक्र के अनुलम वर्टिकल होने पर कौन सी निति प्रभावी होगी आई-एस वक्र के बारे में पुछावा है जब आई-एस वक्र हमारा इस आकार का है तो एसी स्थिति में देखिए जो राजकोशी निति हैं फिस्कल पॉलिसी हैं वो प्रभावी होगी मोद्रिक निति जो हैं प्रभावी होगी तो यहां पर अगर हम देखिए करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा नेक्स्ट हैं मुद्रा आपूर्थी एवं उच्छ शक्तिशाली मुद्रा में किस प्रकार का संबन्द होता है सप्लाई ओफ मनी और हाई-पावड मनी में किस प्रकार का रिलेशन है डायरेक्ट ठीक है प्रत्यक्श संबन्द हम कह सकते हैं option आपका A नेक्स्ट हैं फ्रिड मैन के अनुसार कुल संपत्ती सुची में शामिल है फ्रिड मैन ने मुद्रा की मांग का जो सिद्दान दिया था इसमें कुल संपत्ती सुची में उसने मानवी और गेर मानवी धन दोनों को सम्मिलित किया था ब्याज और लाबांज जो है वो किस में आते हैं गेर मानवी धन में आते हैं तो यहां पर correct answer आपका हो जाएगा option C ठीक है फ्रिड्मेन के अनुसार कुल संपती सुची में मानवी और गेर मानवी संपती दोनों को समिलित किया जाता है नेक्स देखिए टोबिन के अनुसार निवेश सुची में शामिल है ठीक है निवेश सुची जो होती है लोगों की उसमें टोबिन ने क्या बताया है कि लोग मुद्रा को अपने पास में नकद रूप में भी रखते हैं और बोन्ड के रूप में भी रखते हैं मुद्रा एव का उपाए नहीं है जब अर्थ व्योस्ता में मुद्रा संकुचन डिफ्लेशन की इस्तिति हैं तो मुद्रा संकुचन की जो इस्तिति हैं उसको दूर करने के लिए क्या किया जाएगा जो crr है slr है उसको कम किया जा सकता है सार्धनिग वैजियो है उसको बढ़ाया जा सकता है बेंक दर में कमी की जा सकती है और करों की दरों को घटाया जा सकता है तो यहाँ पर लिखावा है करों की दर में व्रदी यह जो उपाय है वो मुद्रा संकुचन नियंतरन का उपाय नहीं है मुद्रा संकुचन की इस्तिती को नियत्रन करने के लिए करों की जो दर है उसको घटाना चाहिए उसमें कमी करना चाहिए नेक्स देखिए रोजगार गुनक, इंप्लोमेंट मंटिप्लाइर का जो कंसेप्ट है अवधाना है उसका संबन किसके साथ में है रोजगार गुनक की जो अवधाना है वो किसके द्वारा दी गई, आर एफ काहन के द्वारा ठीक है उप्शन आपका डी और प्रोफेसर किंस का जो मल्टिप्लाइर था गुनक था वो कौन सा था निवेश गुनक था इन्वेस्मेंट मल्टिप्लाइर था को नेक्स देखिये कुर्णो मोडल के संदर्व में गलत हैं तक कुर्णो का डियोपोली मोडल था दिुयाधिकार यह जो क्लासिकल मोडल कर लाता है, OLYGOPOLY का तो उसके संदर्व, उसमें क्या माना सभजल हैं और प्रत्येक फर्म को बाजार के बारे में पूरी जान करी हैं ये तीनों मानिताइं कुर्णों मौडल में लिए गई हैं ठीक है अपनी वश्चु की कीमत स्वैम निर्धारित करती हैं ये गलत हैं ठीक है कीमत का जो निर्धार नो किसके आदर पर होता हैं बाजा क्यादार पर next है فिशर के अनुसार मुद्रा की मात्रा में 10 प्रतिशत की व्रद्दी से कीमत ईस्तर में कितनी व्रद्दी होगी तो फिशर का जो मुद्रा परिमान सिदान थे हैं classical theory ज़सको मह कहते है प्रतिश्यचित सिदान उसमें क्या बताया कि मुद्रा की मात्रा और कीमत इस्तर में प्रत्यक्ष और आनुपातिक सम्मन्द होता है प्रत्यक्ष और आनुपातिक का मतलब क्या हो गया मुद्रा की मात्रा बढ़ने पर कीमत इस्तर भी बढ़ेगा अगर मुद्रा की मात्रा डबल हो जाती है तो कीमत इस्तर भी क्या होगा डबल हो अगर मुद्रा की मात्रा में 10 प्रतिशत की व्रद्धी की जाती हैं तो जो कीमत इस तरह वो भी कितना बढ़ेगा 10 प्रतिशती बढ़ेगा correct answer option A next है CES उत्पादन फलन के संदर्व में सही कत्थन है ठीक है प्रतिशतापन की इस्थिर लोच का जो उत्पादन फलन है उसके संदर्व में क्या माना गया है कि प्रतिशतापन की जो लोच है वो इस्थिर होती है बिल्कुल सही है और प्रतिशतापन की लोच इस्थिर होने के साथ में उसका जो मुल्य है वो धनात्मक होगा जीरो से लेके अनन्द के बीच में कुछ भी हो सकता है तो पहला option भी सही है दूसरा भी सही है और फिर जो CES उत्पादन फलन है वो दो से अधिक सादनों के संदर में भी लागू होता है ये कथन में बिलकुल सही है बाकी जो उत्पादन फलन उसमें दो सादन लिये गए हैं लेकिन CES उत्पादन फलन जो हैं वो दो से अधिक सादनों के परियोग के स्थिति में भी लागू होता है तो यहां पे करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा option D उपरोक्त सारे कथन जो हैं वो सही है next देखिए कोब डगलस उत्पादन फलन Q एक्वल टू A L की पावर अल्फा की पावर 1 माइनस अल्फा में अल्फा का मान कितना होता है अल्फा प्लस बीटा दोनों की टोटल कितनी होती है 1 होती है और कोई भी एक सादन 0 नहीं हो सकता है इसलिए अल्फा का जो मान होगा वो क्या होगा मेशा धनात्मक होगा लेकिन एक से कम होगा तो अल्फा की वेल्यू लेस देन 1 होती है करेक्ट आंसर ओप्शन भी होगा next देखिए साधनों के अनुकुलतम सहियों किस्तिति तो उसके लिए क्या कंडिशन है जो मारजनल रेट ओफ ट्रांसपोर्शन है तक्निक की प्रतिस्तापन की जो सीमान दर है वो डबल्यू अपोन आर मज़दूरी और व्याज का जो अनुपाते वो समान होना चाहिए भी सही है फिर MPL अपोन MPK इकवल डबली ओपन आर होना चाहिए यह भी बिल्कुल सही है MPL अपोन W इकवल टू MPK अपोन आर यह भी सही है तो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ओप्शन D उपरोक्त सभी इस्तिति सही है अगला देखिए निम्न में से उपरी लागत overhead cost कौन सी है तो देखिए उपरी लागत का मतलब एक तरह से होता है जो इस्तिर लागत है एसी लागत जो उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन के साथ साथ में परिवर्तित नहीं होती है इस्तिर रहती है तो देखिए कच्ची माल की जो कीमत होगी ठीक है वो एक तरह से उत्पादन बढ़ने पर कच्चा माल जादा खरितना पड़ेगा इसलिए लागत क्या होगी बदलेगी परिवन वे भी बदलेगा बीमा की जो किस्त है ठीक है वो एक तरह से क्या होगी निश्चित चाए उत्पादन करें या नहीं करें इसलिए इन में से जो ओवर हेड कोस्ट है उपरी लागत है वो कौन सी है बीमा की किस्त है नेक्स्ट है ओसत परिवर्तनशी लागत एवं ओसत उत्पादक्ता में क्या संबंद होता है अगर उसत उत्पादक्ता जादा होगी तो जो परिवर्तनशी लागत है उसत वो क्या होगी कम होगी और उसत उत्पादक्ता अगर कम होगी तो लागत क्या होगी बढ़ेगी इसका मतलब दोनों के बीच में किस परकार का संबंद होता है नेगेटीव विपरित रिनात्मक संबन्द होता है Option C Next है वह फर्म जो दिर्ग कालिन ओस्त लागत LAC के नियुन्तम बिंदू पर कारे करती है ठीके जो फर्म दिर्ग काल में ओस्त लागत के नियुन्तम बिंदू पर काम करती है AC फर्म को क्या का जाता है यह नियुन्तम बिंदू पर जो फर्म उत्पादन निर्धरित करती है यह उत्पादन जादा भी हो सकता है अलग-अलग फर्मों के उपर निर्भर करता है किसी फर्म के लिए कम भी हो सकता है ठीके आकार जो होता है वो जादा कम हो सकता है लेकिन जो फर्म इस न्यूंतम लागत पर उत्पादन करती है उसको क्या का जाता है उप्टिमाम फर्म इस्टतम फर्म या अनुकुलतम फर्म कहा जाएगा ओप्शन डी नेक्स देखिए किस बाजार में मांग की प्रती लोच क्रोस इलास्टिसिटी वो जीरो होती है यहां साथ में हम कह सकते हैं बहुत कम होती है जैसे ठीक है जो क्रोस इलास्टिसिटी है मांग की आडी लोच यहां प्रती लोच क्या होती है शुन्य होती है और शुन्य का मतलब यहां पर हम बहुत कम को भी ले सकते हैं और ऐसा किस बाजार में होता है जिसमें किसी वस्तो की प्रतिस्थापित सब्टिट्यूट गूट नहीं पाई जाती है प्रतिस्थापित वस्तो जिस बाजार में नहीं होती है और ऐसा बाजार कौन सा होता है एक अधिकार बाजा होता है मोनोपोली मार्केट तो एक अधिका हैं वो AR upon AR minus MR होता है बिल्कुल सही है फिर जो संबन है average revenue elasticity और marginal revenue की बीच में उसको हम ऐसे भी लिए सकते हैं MR equal to AR multiply by E minus 1 upon E ये भी सही है और इसी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं AR equal to E upon E minus 1 multiply by MR तो यहां पे जो संबन दे रखे हैं वो तीनों सही है correct answer मारा हो जाएगा option D